गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आज हम स्टैंडर्ड 6 की एक्सरसाइज 2.3 के बारे में स्टडी करेंगे। ये एक्सरसाइज पढ़ने से पहले मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि जो सेकंड वाला वीडियो मैंने बनाया था वो डिविजिबिलिटी रूल्स के बारे में था, यानी कि कोई भी नंबर को हम कब 2 से 3 से 4 से 5 से 6 से, से, अ, 8 से 9 से 10 से और 11 से डिवाइड कर सकते हैं, वो उसके रूल्स के बारे में मैंने आपको बताया था। अगर वो वीडियो आपने नहीं देखा है तो आपको वो वीडियो एक बार देखना ही पड़ेगा, क्योंकि इसके बिना आपको ये एक्सरसाइज समझ में नहीं आएगी। ठीक है, तो पहले उस वीडियो को देखने के बाद ही एक्सरसाइज को सॉल्व करने का ट्राई करना, वरना दिमाग में नहीं बैठेगा। उसका क्वेश्चन नंबर 1 है, यूजिंग द डिविजिबिलिटी टेस्ट जो हमने देख लिया, determine which of the following number are divisible by 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11 सबके, और आपको यस और नो में लिखना है। ठीक है, जैसे कि यहाँ पे दो नंबर मैंने, अ, सॉल्व करके दिए, बाकी के सारे बहुत सारे नंबर है वो आपको खुद होमवर्क में करने हैं। तो दो नंबर कैसे यहाँ पे यस और नो आते हैं वो एक बार मैं आपको बता देता हूँ। देखो, पहले तो यहाँ पे नंबर है और यहाँ पे डिविजिबल बाय मैंने लिखा है, डिविजिबल 2 3 4। देखो, कोई भी नंबर 2 से कब डिविजिबल होता है फिर से बता देता हूँ, जब उसका लास्ट डिजिट यानी कि यूनिट डिजिट उसका आइदर zero two, zero two four six eight होता है तभी वो 2 से डिविजिबल होता है, यानी कि इसका डिजिट क्या है 8 है, यानी कि वो 2 से डिविजिबल है। वैसे ही 3 से कब डिविजिबल होता है, यानी कि जो सम ऑफ द नंबर, कोई जो भी नंबर में जितने भी डिजिट दिए उसका सम अगर 3 से डिविजिबल है तो वो नंबर 3 से डिविजिबल है। इसका हम एडिशन करेंगे तो क्या होगा, एट प्लस टू यानी कि टेन प्लस वन यानी कि इलेवन। इलेवन थ्री से डिविजिबल नहीं है क्योंकि थ्री थ्री ज़ा नाइन एंड थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व हो जाता है, 3 के टेबल में 11 नहीं आता है। ठीक है, और इसलिए वो 3 से डिविजिबल नहीं है। वैसे ये 4 से है कि नहीं, 4 का जो की थी उसमें कि अगर लास्ट 2 डिजिट 4 से डिविजिबल है, लास्ट 2 डिजिट 4 से डिविजिबल है तो ये पूरा नंबर 4 से डिविजिबल होगा। ठीक है, 28 को हम डिवीजन करेंगे 4 से, ठीक है, इस, तो फोर सेवन ज़ा ट्वेंटी एट, ठीक है, यानी कि वो डिविजिबल है इसलिए मैंने जस्ट लिखा है। फाइव, फाइव की की क्या थी, अगर लास्ट डिजिट आइदर 5 और 0 होता है तभी वो नंबर 5 से डिविजिबल होता है, वरना नहीं होता। यहाँ पे लास्ट डिजिट क्या है 8, यानी कि 5 से डिविजिबल नहीं है। 6 में मैंने क्यों लिखा है, अगर कोई भी नंबर थ्रू 2 से एंड 3 से दोनों से डिविजिबल हो तभी वो 6 से होता है, वरना नहीं होता है। यहाँ पे 2 से है पर 3 से नहीं है, इसलिए 6 में भी नहीं होगा। दोनों में यस होना चाहिए तभी सिक्स से 6 में यस होगा, अदरवाइज वो नहीं होगा। 8 में यस लिखा है क्योंकि, क्यों लिखा है, क्योंकि अगर लास्ट 3 डिजिट, यहाँ पे तो 3 डिजिट ही है, ठीक है, यहाँ पे तो 3 डिजिट है, अगर वो 3 डिजिट 8 से डिविजिबल है तो वो आगे अगर कितना भी बड़ा नंबर हो, यहाँ पे 1 2 8 लिखा है, चल, चलो ऐसा भी ना होगा one thousand one, one hundred, कोई भी हो, कोई भी वो लास्ट में 128 आता हो, अगर वो उसमें भी 128 लास्ट थ्री डिजिट अगर 8 से डिविजिबल है तो पूरा नंबर 8 से डिविजिबल होगा। अगर 128 को हम डिवीजन करें तो एट वन ज़ा एट, फोर बचेगा 48, ठीक है, तो ये 48 भी आ जाएगा, ठीक है, यानी कि वो 8 से भी डिविजिबल है। आप इसका डिवीजन करोगे तो हो जाएगा। नाइन में नौ आ रहा है, क्यों नौ आ रहा है? क्योंकि नाइन में भी थ्री के जैसे ही की है, देख लो एक बार। उसमें भी क्या करना है, सम करना है, eight plus two ten plus one यानी कि इलेवन, नाइन के टेबल में कभी इलेवन नहीं आता है, ठीक है, यानी कि वो नाइन से डिविजिबल नहीं है। टेन में लास्ट डिजिट जीरो तो टेन से डिविजिबल होता है, लास्ट डिजिट तो नहीं है, बहुत सिंपल। इलेवन, इलेवन की की में मैंने आपको बताया था कि वन लेना है, वन स्किप करना है, यानी कि इन दोनों का एडिशन करना है। जैसे कि वन टू को स्किप करो और एट, यानी कि वन एंड एट का एडिशन कितना हुआ, nine minus two minus two, nine minus two यानी कि कितना आया, नाइन माइनस टू यानी कि सेवन। अगर वो सब्ट्रैक्शन आइदर जीरो और इलेवन ट्वेंटी टू थर्टी थ्री यानी कि इलेवन के मल्टीपल में आता हो तभी वो इलेवन से डिविजिबल है, वरना नहीं है। इसका मैंने वीडियो में अच्छे से इसे समझाया था, ठीक है, इसलिए वो इलेवन से डिविजिबल नहीं है, ठीक है। वैसे ही सेकंड वाला भी देख लेते हैं, nine nine zero last digit क्या है, जीरो, यानी कि थ्री से डिविजिबल है, सॉरी टू से डिविजिबल है। भाई थ्री की की में देख लेते हैं, नाइन प्लस नाइन है कि एटीन, थ्री के टेबल में एटीन आता है, हाँ आता है, थ्री सिक्स एटीन यानी कि थ्री से भी है। फोर का देख लेते हैं, लास्ट टू डिजिट यानी कि नाइन्टी, नाइन्टी फोर से डिविजिबल है, चलो देख लेते हैं। फोर, फोर टू ज़ा एट, एक बचेगा टेन, ठीक है, यानी कि फोर वो नहीं है क्योंकि नाइन्टी फोर से डिविजिबल नहीं होगा। उसके बाद में फाइव, लास्ट डिजिट जीरो है तो यस आएगा। सिक्स, टू से एंड थ्री से यस यस है तो सिक्स में भी क्या आ जाएगा, यस आ जाएगा। उसके बाद में एट, लास्ट लास्ट थ्री जो भी डिजिट है उसका डिवीजन कर दो एट से, अगर वो होगा तो यहाँ पे नहीं है तो नहीं होगा। नाइन में, नाइन में डिविजिबल नाइन में यस लिखा है तो नाइन प्लस नाइन है कि एटीन, नाइन टू ज़ा एटीन यानी कि वो नाइन से डिविजिबल है। टेन से लास्ट डिजिट जीरो है तो टेन में भी यस आएगा। वैसे इलेवन में देखो नाइन, ये फर्स्ट वाला नाइन लिया, ये नाइन हमने स्किप किया और ये वाला नाइन प्लस जीरो यानी कि नाइन माइनस ये वाला नाइन, नाइन माइनस नाइन यानी कि जीरो यानी कि वो डिविजिबल होगा इलेवन से, इसलिए मैंने यहाँ पे यस लिखा है। ऐसे बहुत सारे नंबर हैं। नंबर सॉल्व करने से पहले अभी जैसे मैंने आपको बताया कि आपको वो पीरियड्स जो भी वीडियो है मेरा सेकंड वाला पार्ट टू उसे देखना ही पड़ेगा, उसके बिना ये आपके दिमाग में नहीं बैठेगा। वैसे देखते हैं question number two, using the divisibility test determine which of the following number are divisible by four and four eight. कोई भी नंबर कब फोर एंड एट से, यहाँ पे मैंने प्रोसेस के साथ बताया कि ये नंबर फोर से एंड एट से डिविजिबल है। देखो पहले तो फोर से डिविजिबल है कैसे पता चलेगा, लास्ट टू डिजिट का डिवीजन करना है फोर से, यहाँ पे क्या लास्ट डिजिट टू क्या है सेवेंटी टू है, उसका फोर से डिवीजन करो तो क्या आएगा फोर वन ज़ा फोर, यानी कि रिमाइंडर यहाँ पे जीरो जीरो आ गया, यानी कि फोर से डिविजिबल है। पर एट से डिवीजन किया है, एट में लास्ट थ्री डिजिट लेने पड़ेंगे, पर एट से रिमाइंडर जीरो जीरो नहीं आया है। यहाँ पे रिमाइंडर कुछ हमें मिला है फोर, यानी कि फोर से डिविजिबल है बट एट से नहीं है। तो यहाँ पे मैंने लिखा है five seventy two is divisible by four but not divisible by eight. इस क्वेश्चन में हमें यही फाइंड करना है फोर से और एट से डिविजिबल है कि नहीं है। वैसे ही सेकंड नंबर है seven two six three five two, last two digit है फिफ्टी टू, यानी कि फोर से डिविजिबल है, रिमाइंडर जीरो जीरो है। थ्री फिफ्टी टू एट से भी डिविजिबल है, यानी कि ये नंबर फोर से भी डिविजिबल है और एट से भी डिविजिबल है। फिर से बता दो, फोर में लास्ट टू डिजिट आएगा, एट में लास्ट थ्री डिजिट आएगा, थ्री फिफ्टी टू आएगा और यहाँ पे ओनली फिफ्टी टू आएगा। वैसे ही आपको C D E F G H I J F up to J तक आपको होमवर्क में करने हैं, ठीक है। बहुत ही सिंपल है, इसलिए होमवर्क में दिए। क्वेश्चन नंबर थ्री है, using the divisibility test determine which of the following number are divisible by six. Six में बहुत ही सिंपल है, अगर टू से होगा और थ्री से होगा तभी सिक्स से होगा, अदरवाइज वो नहीं होगा। पहले तो यहाँ पे देख लेंगे लास्ट डिजिट फोर यानी कि टू से भी डिविजिबल होगा, अभी थ्री से होगा कि नहीं होगा, इस, इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, एडिशन करना पड़ेगा। यहाँ पे मैंने एडिशन भी किया है, two plus nine plus seven plus one plus four plus four is equal to twenty seven. Three के टेबल में ट्वेंटी सेवन आता है, हाँ आता है, तो वो नंबर थ्री से डिविजिबल है, यानी कि नए नंबर थ्री से भी डिविजिबल है, ये नंबर टू से भी डिविजिबल है, that means ये नंबर सिक्स से भी डिविजिबल होगा ही। Since two nine से, two nine seven one double four is divisible by both two and three, so therefore is divisible by six. एक नंबर और भी देख लेते हैं। देखो लास्ट डिजिट क्या है, एट, यानी कि टू से डिविजिबल है। फिर एडिशन करते हैं तो वन प्लस टू यानी कि थ्री, थ्री प्लस फाइव यानी कि एट, एट प्लस एट यानी कि सिक्सटीन। एडिशन क्या आया, सिक्सटीन आया है। एडिशन क्या आया यहाँ पे, सिक्सटीन आया है, दैट मीन्स थ्री के टेबल में सिक्सटीन नहीं आता है, थ्री फाइव से फिफ्टीन, थ्री सिक्स से एटीन हो जाता है, ठीक है। यानी कि अगर हम सिक्सटीन का डिवीजन करेंगे थ्री के साथ तो रिमाइंडर वन बचेगा, यानी कि वो एग्जैक्टली डिविजिबल नहीं है, यानी कि ये नंबर टू से डिविजिबल है पर थ्री से नहीं है, दैट मीन्स वो नंबर सिक्स से डिविजिबल नहीं है। वैसे ये क्वेश्चन नंबर थ्री में भी बहुत सारे सम दिए हैं, ठीक है, वो भी खुद आपको होमवर्क में करने हैं। ये मैंने यहाँ पे लिखा नहीं है पर आपको ये चीज़ याद रखनी है, वो सारे, अ, जो भी रिमेनिंग जो है क्वेश्चन नंबर थ्री के वो आपको होमवर्क में करने हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम क्वेश्चन नंबर फोर से स्टार्ट करेंगे, ओके। और ये सारी चीज़ें होमवर्क में लिख के मुझे व्हाट्सएप भी करना है बिना भूले, ठीक है। Have a good day.